लौंग के इन उपायों से लोट आएंगी घर की खुशिया एक बार जरूर करें ट्राई लौंग का इस्तिमाल हम अपने घर की पूजा पाट के साथ साथ कई अन्य कामों में भी करते हैं लौंग के इस्तिमाल से होने वाले फायदों के बारे में हमारे शास्त्रों में भी बताया गया है लिहाजा हम आपको इस चमत कारिक लौंग के उन फायदों के बारे में बताएंगे जिसे आपने पहले कभी नहीं सुना होगा शनिवार की शाम को घर के में गेट के पास लौंग के साथ कपूर मिला कर जला है इससे आपके घर में कभी नकारात्म कूर्जा का वास नहीं होगा इसकी राख का छीटा पूरे घर में मारें घर से नकारात्म कूर्जा हमेशा के लिए खत्म होगी जिन लोगों का राहुकेतू सही नहीं होता है ऐसे लोगों को शरीवार के दिन लौंग का दान करना चाहिए या फिर उन्हें शिवलिंग पर लौंग अर्पित करना चाहिए इसे लगातार कुछ दिनों तक करने से राहुकेतू का प्रभाव खत्म होने लगता है अगर आपसे किसी ने उधार लिया है और वापस करने में दिक्कत कर रहा है तो ऐसे में आप और निमा या फिर अमावस्या के दिन 11 या 21 लॉंग को कपूर के साथ जलाएं और माता लक्षमी का ध्यान करते हुए अपनी बातों को बताएं इस उपाये से आपकी समस्या हल हो सकती है इंटर्व्यू के समय आप अपने मूह में दो लॉंग दबा कर जाएं जब वहां पहुंच जाएं तो उसे निकाल कर फेंग दें मन में भगवान का ध्यान रखते हुए इंटर्व्यू दें आप कुन ओकरी मिलने की समभावना जाएंगी